नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज वर्ड इंडिया मैं हूँ आपके साथ तेहा परिहार और अभी अब मौझूद है नौइडा के अथौरिटी आफिस के बाहर यहां हम जानेंगे लोगों की समस्याओं के बारे में उनको सुनेंगे और यहां जानेंगे, कि यहां अधिकारी और करमचारी अपने काम को ले कर कितने जाग्रूक है ? अफिस का टाएम हो और अदिकारे को पता होगा भी जबाएम के यहां पर डायरेक्ट अधिकारियों के इंट्री जप करता है जो आते हैं के अधिकारी में पता ने हैं। कर वो टाइमिंग पतने आप नहीं बताएंगे कि कि ट्रवाइब आपकी ड्यूटी तो यह रहती है ना सठ तू पता थो कि बज़े अधिकारी आते हैं तो आई जाते हैं अपने टाम से इसके बारे में सब्सक्राइब सब्सक्राइब अपना उस पर निकल जाते हैं वह फिल्ड से आते हैं तो वह पता नहीं सकते कि कौन अधकारी कितने वजह आते हैं और जो समविदा पर करमचारी काम करते हैं उनका भी टाइमिंग तू पता होगा ना वह भी इधर ही से इंट्री होती है या फिर पीछे बागेट नहीं वह उ से इस एथर्टी के चेकर काट रहे हैं मेरा नाम हुकम सिंग चौहान है जी आपकी क्या समस्या है समस्या यह कि मैं छोटे किसान का बेटा हूं और मेरी जमीन आस्ट तीस साल पहले गई हुई है और इन्होंने पिलोट के लिए बारे साल से मैंने जो डेल लाग रुपया ज पाइब नाम आता बहुत है कि अब हम दो बाइए एक बड़ा बाइए जिसका नाम आए हुआ मेरे कट हुआ है को अपने हिस्से में से मुझे सब्सक्राइब बताइए अधिकारियों से डारेक्ट आपकी बात होती है या फिर कोई बिचॉल्या आजाता है और बोलता है कि सब पैसे हमको काम करा है अधिकार पात होती है हमने कई बार हलां कमपलेंट डाली हुई हैं अभी हमारी कोई सुनारी नहीं हो रही है कि यह अमाया यह कि तीन– तीन तो शुनलके हो जाती है अभी 12 12 14 साल के 7 आज पी लूट्डं की सिष्किम कोटा प्लिट की लिष्ट इसकी माई थी वह फारम एक हजार का और पांसों रुपे का फारम भरक का है उसके साथ में डेल लाकी डीडी लगा रखी है जो नवेडा अथर्टी के पास है आपके जो पेपर आपने बताया क्या वह हूंगे आपके पास से समय मौत जादिखा यह कज़र आप डेल तो मैंने यह लगा रखी है फाइले मेरे पास और इसके हम चक्कर काटने हैं जी यह सारे जो हमारी जमीन के काईस्ते हैं और यह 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 लाक के डिडी यह जमा करके जिए उसको ग्यारह साल पहले माय बती के सासन में हमने जमा किया था और तब से अभी हम ऐसे ही चक्कर का तेहां किसलें साल किसले हमारी जबीन गई अभी कितनी बार तक हम एपलीकेशन कागे सब लगा गए है फिर भी हमारे जो लिस्ट में रिच्ट में पहला माता है कभी आता है कभी यह उटकाम है उसके यहां का जो इसका नाम में पटवारी और जली जिला अधिकारी से भी मिले हुए मगर कोई सुनवाई नहीं होती है बार-बार कभी प्लोट में नाम आता है कभी काड़ देते हैं आपने सुना कि 30 साल से ये चक्कर काट रहे हैं सरकारी लोग यहां जो तैनाथ है जो मौझूद है जिनकी ड्यूटी लगी है वह बस चक्कर काटने पर मजबूर कर दिया है उन्होंने कोई सुनवाई नहीं हो रही है कोई भी कारवाई नहीं हो रही है बस मिल रही है तो तारीक पर आपका नाम क्या है प्रतीक्षा नाम है कब से आप यहां पर मुझे दो साल हो गए यहां पर पास की टाइमि जो आपने बटाईए ए JOE 949 डवी 16 सारे पास इत भी शिकायत कर साविया इतनी शिकायते आती हैं इतनी शिकायत कर सब्सक्राइब जए यह पर भार होती है सब्सक्राइब most ने हूं का हूँ हुए अधियो परकार की समझ्याएं हैं यह समझ्याएं कोई ऐसी नहीं कि एक बार में आई हैं और एक ही बार में खतम हो जाती हैं इसको आप समझ्या की बजाए इसको लोगों के request कह सकते हैं जो उनके काम होते हैं वो लेके आते हैं वो तो यूजवल प्रॉसेस है रूटिन का प्रॉसेस है और यह रेगुलर प्रॉसेस है लोग अपनी समस्द्वाइन लेके आते हैं हमारे टाइम विसको जन्रेट होता है उस आईडी पासवर्ट के माध्यम से अपना वह हम लोग अप्लोट कर देते हैं उसको डाउनलोड कर सकता है इसी तरीके सा अगर किसी को म्यूटेशन का है काम करवाना है या मॉर्गेज का है उसका भी टाइम लिमिट फिक्स है हमारे किसी में पांस दिन है किसी में सेबन डेज है विदिन टाइम लिमिट वह भी उसकी समस्या रिया रेक्वेश्ट उसकी रिजॉल हो जाती है जैसे लोग बोलते ना कि बाहर लिस् लिष्ट ऐसी नहीं लगाई जाती है पूरी प्रक्रिया अउनलाइइन होता यह है कि उसके बाद भी जैसे कुछ लोग हैं जो अनलाइइन होने के बाद भी वह आ जाते हैं यहां पर रेक्वेस्ट करते हैं कि उनका जल्दी काम हो जाए किसी को क्यों को और प्रॉब्लम रहती है तो उसको और जल्दी रहता है ऐसे लोग आते हैं अधर्वाइस पूरी प्रक्रिया ओनलाइन है किसी को तारीख या उसको डेट देने का यहां कोई सवाल निकल के आई कि जैसे काम जल्दी कराना तो बिचौलिया मिला होता है कि कुछ पैसे दे दो जल्दी काम हो जाएगा क्या ऐसा भी कुछ यह देखिए ऐसा सुनने में आये था जो है और उसको रोक लगाने के लिए पूरी प्रक्रिया का ऑनलाइन किया गया है और इस पे मुख कारपाले के दिकारी महोद्या बहुत ही सक्त हैं उन्होंने पूरी तरीके से अगर कोई समस्चा होती है तो यह भी आदेस हैं कि वेश्डी लेवल के अधिकारी या उनके उत्षास्तत के अधिकारियों से वह मिल सकते हैं अपनी समस्चा को रख सकते हैं सब्सक्राइब और उनलाइन की सर्विसेस प्रवाइट कर दी जाएंगी अगिए एसा नियम हाय वो पूरा complete तीन दिन में करके देना होगा क्या ऐसा कुछ अभी है नहीं तीन दिन का process नहीं है minimum पांस दिन का है जैसे हमारे हाँ जो mortgage की permission होती five days का उसका time limit है पांस दिन में कर दिया जाता है कभी कभी किसी किसी प्रकड में थोड़ा सा समय लग जाता है for example अगर किसी का no dues नहीं है कोई पैसे उसको जमा करने है उसने मेरे पास apply किया apply करने के बाद हम उसे intimate करते हैं कि आपका ये ये पैसा जमा होना है अब वह व्यक्ति कितना जल्दी अपना पैसे जमा कर वा देता है रसीद लाके प्रस्तूत कर देता है रसीद ओनलाइन अपरोड कर देता है तो उस जल्दी उसका काम हो जाता है ऐसी परिस्तिती में अगर end user की बात करें end user की तरफ से भी अगर जल्दी की जाती है तो वो विदिन टाइमली हो जाता है authority की तरफ से अब किसी प्रकार की कोई जो है सभी चीज़ां online है within time limit उसको resolve कराने के लिए हम प्रतिबद हैं हमने अभी बात की भूलेक विभाग के अधिकारी संतोष पाध्याजी से उन्होंने बताया कि सारी प्रक्रिया शिकायतों की online होती है कुछ लोग फिर भी शिकायत लेकर आते हैं कि उनकी तमन की तसली रहे कि उनका काम हो रहा है और रही बात बिचॉलियों की तो उनके पे भी कारवाई की जा रही है कि परिसर में कोई भी ऐसा बिचॉलिया मौजूद ना हो जिससे पूरे ओफिस का वातावरण खराब हो कि मैंने टीए में अपलाई किया था आज मुझे दस बारा दिन हो गया है तो मुझे उसके बारे में पता नहीं लग पा रहा है कब तक वैसे हाथ वाथ हो जाता था जब से ओनलाइन होगा तो काफी लंबा समय हो गया आज आगे बढ़ते हैं और जानते हैं लोगों की क्या समस्या है उनका समस्या क्या निप्टारा किया जा रहा है कारण सिंग नाम है मेरा किस काम से आया हूँ मैं तीन तारिक को मैं आप्लिकेशन लगा है उसके वावजूद भी आतीन तारिक से तेज सारी होगे टोटल बीस दिन हो चुके इसके वावजूद भी मलोग कोई अब तक कोई प्रोग्रेस्ट नहीं हुए है अंदर भी अंट तीन महीने के अंदर अंदर ताइम क्यों नहीं दिया जाएगा कुछ रिजन बता रहें कि प्रादी करण की तरफ से आधेस आया है कि जिनके 5 साल कंप्लीट हो चुके हैं अभी जब की मेरा मार्च पांच साल कंप्लीट होगा तो यहीं बता जा रहें कि आपको टाइम नहीं कंप्लीट हो जाएंगे तो इस वज़े से आपको टैम नहीं दिया जाएगा कि तो पनूट साल प्रोजें नहीं देँ के वावजूद एच्टे का समय दिया जाता चौ कि मेरा मार्च में कंप्लीट हो रहा है लेकिन अभी जैसे कि मेरा को जैसे अपनी बिल्ढवादिर Kita तियार करना उसको पास भी कराना तो उसके इसके उसके इस्के इसाब से मिरें को काफी कं समय लग रहा है तीन मेने मे Reloking कंप मैं चाता हूं कि एक-डो मेने गषोगे मुझे दे जाए एक दो महिना पहला है उसके लिए हम को बीश चकर काट चुके हैं कभी राणाजी कुर्शी पर नहीं होते हैं कभी हमारी फाइल का पता नहीं चलता के कहां है पर आते हैं तो नुक जी अब भार खड़े हो जो भीतर करो मेडम ने डिया जुलाही तक का टैम के इस बनाने बना यहां हम कैसे बना सकते हैं उसको बना सकते हैं उसको जमार पास नक्सा जक्ते बनाने के लिए भी एक टेशी लेटर दे रहे हमको अदिकारियों से महता हमारा क्या एक ऐसके पास रहाएं थीकी हो समय के वहां रखी है एक हफ्त यहां कॉन परदाशन करते हैं तो आप लोग कि समस्य जरूर चुनती हैं देते हैं और बड़े-बड़े-लोग मिले थे तो दंडा मार का देती है जूड़ी है मैम क्यों समस्य तो सुनेंगी आप कोशिच करते हैं कि बात करते हैं बहुत अधीकारी बैटे हुए न मेंटम से तो मिलें देश के देश्क रवार को अना बुद्वा को ना दो मिन्ट लेट हो को बारे बज़े से पहले आना बारे अब अब टैंसेने के लिए चक्र काट रहे हैं किसानों ने जो कुछ का भी जमीन दी थी उसमें पर फिलोट रहने लिए पिलोट लिए तो ऐसे चक्र उसमें पड़े अब भी अब एक टैंसले मेडम झुलाई कटकते हम दिया 202 जुलाई तब बनाना ने उसमें भी हमारा करने के पार काम नहीं तो बंता है अगान काम न दो तरीक से बनता है और लाइन ओन लाइन कंप्लेंड कि अपने बाद काम नहीं हो रहा हुआ ऑनलाइन क्वेज़ दिक्कात तो नहीं कि नहीं भी तो किते नहीं तो यहां पर अधिकारी की बातों में कितनी सचाहिए यहां के पीडित किसान पीडित आम जनता की लोगों की बातों में कितनी सच्चाई है यह तो सब साफ हो रहा है अधिकारी बोल रहा है काम हो रहा है लेकिन जो यहां पबलिक है परेशान है आ रही है सुबा से लेके पास लगा रही है अधिकारियों से मिलने नहीं दिया जात यह पता करने के लिए कि हमारे नोड़ा और टोटी से फारम बढ़ा गया था रेड़ी पट्री के लिए उसमें दुकानों के लावमेंट के लिए कर दिया गया अभी तकले मेरे वो बैठाया नहीं गया जहां बैठाया गया वहां मेरा काम नहीं चलता है आप हम लोगो मने इत खा प्रण तनखा में मन्तली फिस और अभी तक ले मेरा नहीं बैठाया गया जहां बैठाया गया है जिसको वहां काम ही नहीं चलता है अधिकारीयों से आपने बात की छे-चार कंप्लेंट दे चुका हुमें कोई करवाई नहीं हुई उस पर कोई करवाई नहीं हुई अभी तक लिए कोई सुन्माई यह नहीं हुँ हमारा अपका बेठा लुप्य है कितने पैसे दे चुके यह बोला था कि आपको बैठा दिया जाएगा अभी तक लिए अठा रहा जारुपय जमा कर चुका हूं नहीं पैसे के काम नहीं होता हूँ नहीं पैसा के बात नहीं है वो जो मंतली का जो पैसा है था वो मैंने मंतली वाले जो तीन आजार रुपर मंतली इन्होंने सेक्टर में तर झाइब भी वैठेख बाद वी अब बाद बिल्वास्ता नहीं की गई तक अभी तक लिए कोई वश्ता नहीं की गागा गई मैं लिए कोरोना काज चलना हमारा बालबच्चा कैसे पलेगा और इतना बुरा अलाध चलना है कर जोना के जबाब नहीं अंदर में तो फाइल आज तुम्हारी एक महीने तीन महीने होगी किसी चीज को करते हुए कब से तीन महीने की लगातार मेरे समें तीन महीने की लगातार तीन महीने से आप आ रहे हैं नहीं शिकायत करने वह सुझाओ पे महीं है सई रिशेट नहीं तो इस्टापी आता ansenor अनदर है मंधम आपन आधांयमीं हृए और मरें मद छंटाने उसी है ज पंसे आ रहे हैं चैकलत कि आज ही वार ग्रफ लेजों नाइन कंप्लेन् नहीं किðी ओखीकिझ आक भी ऐसे तब करी थी आज बुलाया था मेल आया था कुछ आया था कैसे आई है बस ऐसी आया थे फाइल पूछने आया थे हम अपने पूछने आई थी कुछ आगे काम बड़ा साथ दिन हो गया आपका अपने का हां कह रहें कि हम करें कोशिस आज पहुंच जाएगी फैल हमारी अधिका ले लिए डिया बार ती यह भी वेकरें दिन बाद हो जाएक काम लग एक वोसमें और और एक में जिसकी अबजिक्षिंट्ट के लिखन उसको आज्ठी ए हुश और जो असली है उसको नहीं आरहा है किते दिन से किते महीनों से अब चक्रकार नहीं है जाके बताते हैं अधर तो बोला जा रहा है सुनवाई हो रही है ऑनलाइन कंप्लेइन आरी अभी तक डोजार ग्यारा सो भरे हैं डेट लाक रुपया भरे हुए है राज तक कुछ नहीं है कि विचावलया आए और बोले कि भाय पैसे हम से लें को काम कराते हैं आब होका रहे हैं तो आज के इंद्र नहीं है यहीं सब बताते हैं आपको पूरी जानकाई मिलती है आदिया दूरी के दिए वहां सु वहां चले जाओ वहां सु वहां चले जाओ ऐसा कुछ नहीं है नुएडा सेक्टर 116 में मेरा पांच परतिसत वाला प्लॉट मुझे दोहजार बारे में मिला था जिसकी रेजिस्टी भी हो गई है दोहजार बारे के नक्षे के अनुसार भी वहां पर प्लोट नोड़ा प्राधिकरन देने में सक्षम नहीं है और 2013 में वहां पर एक नक्सा पास्वा उसके अनुसार भी नोड़ा विकास प्राधिकरन मुझे प्लोट देने में सक्षम नहीं है क्या कुछ अधिकारी कह रहे हैं कुछ कही नहीं रहे हैं अधिकारी अभी कि तर ताइम कोई चार महीने तो मुझे प्रादिकरन के चक्कर लगाते हो गए रोज तो नहीं हफते भर में आता हूं कोई सुनवाई नहीं आपने ओनलाइन कि थी क्या ओनलाइन नहीं विटन में कंप्लेंड करता हूं में की तरफ से आसवासन है लेकिन प्लानिंग वाले और वर्क सरकिल वालों की तरफ से जो है इसमें बड़े अधिकारियों को गुम्रा क्या जा रहा है अधिकारियों तो बात ही नहीं पहुचती है गुम्रा कर दिया जाता है अधिकारियों को दिसम्बर उनीस से रजिस्टरी कराने के लिए परेशान हूँ, सैकड़ो बार चक्कर काट चुका हूँ, अभी तक मेरी रजिस्टरी नहीं हो पाई, मैं एक छोटे से मकान में रहता हूँ, सिर्मिकुझ में, एक कमरे के मकान में, मैं हाड का पेशेंट हूँ और भागबाग के परेशानों रजिस्टरी नहीं हो पा रही मेरी क्या कहते हैं कि करमचारी अधिक पर टालते रहते हैं अभी लॉकडाउन चला है अभी सफाई करमचारियों की हरताल चल लए अभी तुब साब का ट्रांसफर हो गया अभी मेडम छुट्टी पे हैं बस ऐसे टालते रहते एक कितने चक्कल लगाया तो टी के कितने चक्कल लगाई सेक्ड़ चकल लगा चुका हूं मैं एक कमरे के मकान में रहता हूं सिर्मिक कुझ में हाट का पेशेंट हूं हैं मेरी रजिस्टरी नहीं हो पा रहे एक साल से ओन्लाइन की थी आपने सर ओन्लाइन मुझे करना नहीं आता मैंने किसी से कर जाके मिलके आया कोई कारवाई नहीं कोई सुनवाई नहीं हो रही है कोई सुनवाई नहीं हो रही है और इस नहीं चुछ करते हैं कुछ नहीं सुंते हैं पैसे देदी चैनलता था हैं अभी तक आपने कितने पैसे दियों मैंने तो नहीं दिये इसलिए एक साल से चक्कर काट रहा हूं इसलिए काम नहीं किया अगर पैसे दे देता तो काम हो जाता मुझे एक साल से चक्कर नहीं काटना पड़ता आपने की कि बिच्वालिया आते हैं पैसे की मांग करते हैं कि पैसे दो जल्दी काम करा देंगे ऐसा किसी अधिकारी को कुछ नहीं बोला और मुझे मई के महिने में यहां पब्लिक के लिए इंट्री बंद थी मेरे पास नोटिस भेज दिया का आप 15 दिन के अंदर अपनी रजिस्टरी करा लो नहीं तो 50 रुपया रोज पैनल्टी लगेगा वो मेरे से पैनल्टी पैनल्टी लग रहा है तो और कोई रजिस्टरी ओपेस बंद था वहां कोई रजिस्टरी नहीं हो रही थी मैं भाजबा सरकार का कारकरता भी हूँ जन पिर्ति निधी भी हूँ और यहां पर जन पिर्ति निधियों की कोई सुनवाई नहीं है मैं कोई चार महीने से यहां पर अपने चक्कर लगा रहा हूं मेरी कोई सुनवाई नहीं हो रही है कोई कार्या नहीं हो रहा है और यह जो मैं लेटर आपको दिखा रहा हूं यहां प्राधी करन सेक्टर 116 में दो नक्से अप्रूड किये 2012 और 2013 दोनों ही नक्सों के अनुसार जहां मुझे पिलोट दिया गया वहां किसी और का बना खड़ा है अब बताइए मैं कहां जाओं पार्टी आपकी है फिर भी आपकी सुनवाई नहीं हो जिस्टी भी है साइट प्लान भी है उसके बाद भी मेरे जहां नक्से में 3700 होता है मेरे पिलोट का नंबर वहां किसी दियोर का पिलोट है यहां पर अपने और किसे किसी बड़े अधिकारी से कंप्लेंग की कि मोख कारपला का दिकारी में से एक बार मैं मिला हूं और वह उनकी तरफ से आसवासन दिया गया कि आपका कार जल्दी ही सावशा इसका कोई ना कोई समाधान कर दिया जाएगा जो पीडित गरीब तपके के लोग हैं वो आते हैं वो बोलते हैं कि बड़े बड़े लोग आते हैं अपना काम उनका निकल जाता है क्योंकि वो बीजेपी के या किसी भी अधर पार्टी के हैं या बड़े बड़े उसके हैं हमारा काम नहीं होता है लेकिन आपके साथ तो सबस्याजा नहीं दिया जा रहा है काड़ीया तो मैं हो नहीं रहा है सबस्कार के वादें ऐक तरफ अधिकारी के दावें एक तरफ जमीनी प्लब किया है आपने देखा हमारे सकास कारिक्राम में हम फिर आप से मिलेंगे अपने सका सकरे करभने एक नए मुद्दे के साथ तब तक सेफ रहे सुरक्षित रहे मस्त रहे नमस्कार